व्यापारी और उसका गधा। एक सुंदर वसंत सुबह। एक व्यापारी ने अपने गधे के पीठ पर नमक की बोरियाँ लादकर उसे बेचने बाज़ार के लिए निकला। व्यापारी और उसका गधा साथ साथ चल रहे थे। दोनों ज़्यादा दूर नहीं पहुँचे थे कि रास्ते में एक नदी आ गई। दुर्भाग्यवश, गधा फिसल गया और नदी में गिर गया। जैसे तैसे गधा नदी के तट तक पहुँचा। गधे ने देखा कि उसके पीठ पर जो नमक की बोरियाँ थी, वो हल्की हो चुकी थी। व्यापारी कुछ नहीं कर पाया और अपने गधे के साथ वापस घर चला गया। घर पर पहुँचते ही व्यापारी ने गधे के पीठ पर नई बोरियाँ लादकर वापस बाज़ार की तरफ़ चल पड़ा। गधा इस बार जानबूझकर पानी में फिर से गिर गया। इस प्रकार सारा नमक फिर से बर्बाद हो गया। अब व्यापारी को गधे की चाल समझ में आई। व्यापारी अपने गधे को सबक सिखाना चाहता था। जैसे ही व्यापारी दूसरी बार अपने गधे के साथ घर पर पहुँचा, व्यापारी ने बोरियों को रुई से भरकर गधे के ऊपर लाद दिया। दोनों फिर से तीसरी बार बाज़ार के लिए अपनी यात्रा पर निकल पड़े। नदी पहुँचने पर गधा बहुत चतुराई से फिर से पानी में गिर गया। लेकिन अब बोरियाँ हल्के लगने के बजाय भारी लगने लगी। व्यापारी गधे पर हंसा और कहा,
मूर्ख गधे, तुम्हारे चाल का पर्दाफाश हो चुका है। तुम्हें पता होना चाहिए कि तुम किसी को बार बार बेवकूफ़ नहीं बना सकते। <laughs>
इस कहानी से यही शिक्षा मिलती है कि कोई भी किसी को बार बार बेवकूफ़ नहीं बना सकता।